उत्तर प्रदेश ललितपुर के आजादपुरा में रहने वाले लक्ष्मी नारायन भारती रेल को धन्यवाद देते नहीं धक रहे वज़े है उनकी तीन साल की बिटिया कावया जिसे रेलवे की चुस्ती, चालाकी और सूजबूच के कारण अपरण होने से बचाया गया अपरण करता को दबोचने के लिए रेलवे ने दोडाई नौन स्टॉप ट्रेन जी हां जांसी स्टेशन पर तैनाद रेलवे सुरक्षा बल के उपनिरिक्षक रवेंद्र सिंग राजावत को प्रभारी उपनिरिक्षक जी आरपी ललितपुर ने सूचना दी कि एक दुबला पतला व्यक्ती तीन वर्षे बच्ची का अपरण करके राप्ती सागर एक्स्प्रेस से भोपाल की तरफ जा रहा है साथी बच्ची और संदेग्द व्यक्ती की पहचान भी बताई सूचना पर फोरण अमल करते हुए जांसी ने भोपाल से संपर्क साधा वा मामला बताया इधर जांसी के प्रभारी निरिक्षक एसेन पाटीदार ने बच्ची की मा से अन्य जानकारी प्राप्त करते हुए ललितपुर पोस्ट पर CCTV फोटेज खंगालते हुए संदेग्द व्यक्ती को बच्ची ले जाते हुए देखा जिसका फोटेज तुरंत भोपाल आरपीएफ को उपलट करवाया करीब पौने नौ बजे जब गाड़ी भोपाल पहुँची तो आरपीएफ भोपाल द्वारा अफरत बच्ची समेद आरोपी व्यक्ती को गिरिफतार किया गया इस तरहे रेलवे, जी आरपी, आरपीएफ आदी सभी एजेंसियों की मदद से तुरत कारवाही कर बच्ची को रिकावर कर लिया गया सुरक्षा बलके इस अतुलने प्रयास के लिए रेलवे भी सलाम करता है